UP T20 league में रोमांच का सफर जारी है, जहां सोमवार को एक बार फिर दो मैच खेले गए। पहले मैच में rinku singh की कप्तानी वाली Meerut ने swastik chikara की तूफानी पचासी रन की पारी की बदौलत सीजन में अपनी पांचवी जीत दर्ज की। Meerut Mavericks अब लीग का प्लेऑफ में खेलना लगभग तय है। वहीं दूसरे मैच में Noida किंग्स ने GORAKHPUR LIONS के खिलाफ जीत हासिल की। नीतीश राणा की कप्तानी वाली सुपर किंग्स की सीजन की ये दूसरी जीत रही।
UP T20 league में rinku singh की कप्तानी वाली टीम Meerut Mavericks का प्लेऑफ खेलना लगभग तय हो गया है। आपको बता दें कि सोमवार को UP T20 league में Meerut Mavericks ने सीजन की पांचवी जीत हासिल करते हुए काशी रुद्रास को 50 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया। इससे पहले बारिश की वजह से यह मैच सिर्फ 9-9 ओवर का ही खेला गया, जिसमें काशी ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए Meerut ने 9 ओवर में 3 विकेट के नुकसान पर 118 रन बनाए। Meerut के लिए swastik chikara की दमदार बल्लेबाजी का जवाब काशी रुद्रास के गेंदबाजों के पास नहीं था। swastik chikara ने 314.81 के तूफानी स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी की और काशी के गेंदबाजों को मैदान के हर कोने में दौड़ाया। स्वास्तिक ने सिर्फ 16 गेंदों पर ही पहले अपनी हाफ सेंचुरी पूरी की, जिसके बाद 27 गेंदों पर 85 रनों की धमाकेदार पारी खेल डाली। अपनी पारी में स्वास्तिक ने 10 छक्के लगाए। वहीं माधव कौशिक ने भी 22 रन बनाए। हालांकि कप्तान rinku singh बिना खाता खोले गोल्डन डक पर आउट हो गए। जवाब में 119 रनों के टारगेट का पीछा करने उतरी काशी रुद्रास की टीम की शुरुआत अच्छी बिल्कुल नहीं रही। 11 रन के स्कोर पर काशी के 2 विकेट गिर गए, जिसके बाद कोई भी बल्लेबाज क्रीज पर नहीं टिक सका। तय 9 ओवरों में काशी रुद्रास की टीम 7 विकेट के नुकसान पर 68 रन ही बना सकी। Meerut के लिए 2 ओवर में सिर्फ 7 रन देकर 4 विकेट लेने वाले विशाल चौधरी को प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड मिला। इसके अलावा दिन के दूसरे मैच में Noida सुपर किंग्स ने GORAKHPUR LIONS को 5 विकेट से हराते हुए सीजन की अपनी दूसरी जीत दर्ज की। मैच में गोरखपुर ने टॉस जीतकर 20 ओवर में 6 विकेट पर 165 रन बनाए। सिद्धार्थ सरवन यादव ने 38 बॉलों पर 57 रन और कप्तान अक्षय दीपनाथ ने 44 बॉलों पर 56 रन बनाए। Noida किंग्स की तरफ से अजय कुमार ने 3 ओवर में 26 रन देकर 2 विकेट लिए। लक्ष्य का पीछा करते हुए Noida किंग्स की ओर से राहुल राज ने 48 गेंदों पर 72 रनों की शानदार पारी खेली। राहुल राज ने अपनी पारी में 7 चौके और 4 छक्के लगाए। हालांकि कप्तान नीतीश राणा का बल्ला एक बार फिर फ्लॉप रहा। नीतीश ने 15 गेंदों पर एक चौके की मदद से कुल 14 रन ही बनाए। Noida ने 18.3 ओवरों में 5 विकेट के नुकसान पर 170 रन बनाए। GORAKHPUR LIONS की ओर से विशाल निषाद ने 4 ओवर में 45 रन देकर 3 विकेट लिए, जबकि अजय कुमार को भी 2 विकेट मिले।